तो दोस्तों आज है कितने तारीख आज थर्टी 30 जुलाई 2023 और इस वक्त मैं हूँ सैनरी गाउं के जंगल में और मेरे साथ है यश्रू और इधर है जतिन तो आज की वीडियो में हम दिखाएंगे आपको सैनरी गाउं में सैनरी गाउं का जो लोकेशन है जो जगे है वो किस तरह की है और यहां पर सुना है कि आज कथा नहीं कथा नहीं भोग लगाया जा रहा है तो वो भी हम दिखाएंगे आपको और चार बेंच जऑ है अज।ielenników दाईहोथ स्था कि आपको कि दॉगा लगे आपको को आपको में सॉपी ए से तरह किए पळसारन की का hen आपको को।को पहाडों में मैं अक्सर आपको दिखाता हूँ कि जो पहाड के मकान है हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हों कि बढ़िया हूंगे तो दोस्तों अपने स्वास का ख्याल रखें स्वस्त्र हैं और तंद्रुस्त्र हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया है कि हम आपको दिखाएंगे सैंडरी गाओं का द्रिश कैसी जगे है सैंडरी और मैं हूँ आपका दोस्त लक्षमर सिंग बिष्ट और आप देख रहे हैं पहाड के रंग देशेड्स और पहाड और यह गाई हमारे आगे हूँ हाँ तो दोस्तों पहले हम जाते हैं उधर मंदिर पर मंदिर है कह रहे हैं उधर एक वहां जाते हैं और उधर से गाई देने के लिए भी जा रहे हैं तो उधर का आपको पहले दिखाता हूं मैं हर साथ में है और साथ में कौन है यश्वो और जतिन यह उधर को चलना है जहां को दादी जारी सलों जाएंगे उधर क्योंकि गाए वह लेने के लिए बिजा रहे हैं उधर और मंदिर भी देख कर कि आएंगे हम और ये खाने का है वो ये खाने का है केरें दोस्तों ये पता नहीं क्या है घंगारू है ये और ये है घंगारू घंगारू लाल लाल हो रखे हैं और बच्चे इनको खाते हैं और जतीन और यसो ने टोड़ लिये हैं घंगारू के फल है छोटे छोटे फल हैं घंगारू के और बरसात में देखी किता शांदार हो रखा है और आमा भी तोड़ रही है घंगारू अच्छा बच्चों के लिए तोड़ रहे हैं और यह है सेंडरी का गाउं जरा दूर से आपको दिखा रहा हूं और इसके उपर है देवली खेट इस टॉप पर दिखाई देवली खेट है दोस्तों पहाड तो खूबसूरत होते ही हैं लेकिन बरसात में उसके खूबसूरती पर और चार चांत लग जाते हैं क्योंकि चारों तरफ बरसात के बाद जो हर्याली होती है हरे भरे जंगल दिखाई देते हैं खेट दिखाई देते हैं तो बहुती सुन्दर जो नजारा यहां का दिखाई देता है और हम अब पहुंच रहे हैं यहां के मंदिर पर क्या मंदिर शुया तो ग्वेल देपता का मंदिर है यहां पर यह देखें ग्वेल देपता का मंद है नही मेड़ चसे नहaltetे हैं सो हमार और ऐसे खुब्सूरत जगह पर होते हैं हमारे पहाडों के मंदिर जहां पर एक अलगी सुकून मिलता है तो जतिन और यश्रू कह रहें कि उपर मश्रूम हो रखे हैं तो वह कहते हैं कि मश्रूम तोड़ेंगे देखते हैं अगर मश्रूम होंगे तो आपको भी दिखाये जाएगा कि कैसे मश्रूम हो रखे होते हैं यहाँ पर बच्चे ढूंड रहे हैं मश्रूम और बच्चों ने लगा रखी है शुतार उधर मश्रूम ढूंडने के लिए और जतिम इधर देख रहा है उसको मश्रूम का पता भी है या नहीं है मालूम ने लेकिन यर्शू को मालूम है तो यर्शू उधर घूम रहा है और दोस्तों किता शांदार नजारा पहाणों का लग रहा है देखिए और इस वक्त मैं हूं सैनरी गाम के गुल्जू के मंदिर वाले जंगल पर और इतना शांदार नजारा लग रहा है चीड के जंगलों के बीच में बहुती खुबसूरत और उधर से निकल रही है धूप और एक तरफ है बारिश का माहौल हाँ तो यह देखिए बहुती शांदार और यह है यश्यू और जतिन की गाए यहां आई है घास चरने के लिए और इधर एक गाए यह है और एक गाए उधर चल रही है जो काली वाली गाए है वो उधर चर रही है ये देखिए ये और बच्चे कह रहे थे कि वो मश्रूम ढूड़ेंगे लेकिन उनको एक भी मश्रूम नहीं मिला और यश्रू जो है मायूस हो गया है कि उसको एक भी मश्रूम नहीं मिला और ये लगा दी है बच्चों ने अब दौड़ क्योंकि मश्रूम उनको नहीं मिले तो दोस्तों मंदिर हम होया है गुल्जू के मंदिर और इधर जंगल की खूब सूर्थी भी हमने देखी है और अब हम बढ़ते हैं आगे तो अब जो सेनरी का की जो धूनी है अब हम वहां जाएंगे और वहां पर दिखाएंगे कि आपको भोग लग रहा है और कैसा वहां पर का माहौल है वहां पर कितने लोग आए हुए है को हम भरते हैं आगे को यह बच्चों नों लगा दे दोड़ हाँ यह है तो दोस्तों हम बढ़ रहे हैं उपर पहाड पर और यहां से देखते हैं कि गाउं पूरा गाउं दिखता है कितना दिखता है और यहां से किस तरह का है अच्छा यह देखिए यह है सेनरी का गाउं और यहां नीचे से शुरू होता है गाउं यह पूरा है और यहां उपर रोड तक यह गाउं फैला हुआ है और ऐसे पेड़ पौधों के बीच में बड़े बड़े पेड़हिं के बीच में गाउं बहुत ही सुंदर लग रहा है यह देखिए बहुत ही खूप सुरूरत क्योंकि दोस्तों गर्मियों में पेड़ पौधों की बहुत ज़्यादा जरूरूत होती है वरना पहाड़ों म में दोस्तों ऐसे दूर-दूर पहाडों में पानी की बेवस्ता भी नहीं ए वहाँ भी लोगों ने सब्जी वगरे बोग करके हरा भरा सब किया हुआ है लेकिन जहाँ पानी वगरे खूब है वहाँ पर थोड़ा सा लोगों ने हिम्मत अपने छोड़ दी है और जतिन एक बार फिर से घंगारू तोड़ रहा है यहाँ पर यह देखिए और मश्रूम ना मिलने के कारण वापस लोड़त हुए मायूस बच्चे पहले घर जाएंगे जाओ यह बार जाओ नी आरेगा है तो यहां पर हो रही है खाने के तैयारी यहाँ बनाएंगे करें गाल और करने बाद कर दोस्तों लेकिन कितना टाइम लगता है देखते हैं और ज्यादा तो ये सब जाएंगे भी कीर्टन करने के लिए हाँ तो अभीठोड़े टाइम लगे गा विक तो बचे हैं अभी तो नो आधस बजने वाले हैं कहते हैं कि दस बजे से किर्टन शुरू है है ना तो ठीक है हम तो त्यार करते हैं मैं थोड़ा मुबैल को लगाता हूं चार्ज पर और उसके बाद बढ़ेंगे हम और यह लगा रखें इन्होंने आड़ू और खुमानी के पेड़ लगे हैं और इधर है अपना प्यारा सेंडी हाई सेंडी सेंडी है यह सेंडी है प्यारा वच्चा है यह सेंडी है सेंडी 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 देखो सेंडी के पास लेकर के चलता हूं आपको यह सेंडी और यहां बैठे रहता है घर पर से निग्रानी करता है घर की यह देखो यह सेंडी है घर का पहरुआ है यह पहरुआ चोटा सा पहरुआ है और यहां से देखता है नीचे को देखता है बंदर वगरे कुछ आएं और वहां जो मकान दिखाई दे रहा है दो मकान आगे फीशे दिखाई दे रहे हैं उसके उधर की तरप को है धूनी और यह है इधर का नजारा और पहाड़ है हो शूरती देखिए कितने अच्छे हाग परमकाम लगते हैं पहाड़ों में पेड़ पॉधों की बीच में और यह है अख्रोट का पेड़ अभी अभी छोटे छोटे अख्रोट लगे हैं और धीरे धीरे ये फिर बड़े होईंगे फिर इनको ये खाएंगे तो दोस्तों अब हम जा रहे हैं धूनी की तरब को वहाँ पर लगना है भोग और देखो अधर आवाज लगने लग गई है सब लोगों को कि चलो धूनी में चलो करके तहां गाओं में जो है ऐसे ही आवाज देख करके सब को जो है बुलाया जाता है तो अभी आ र बश्तों खतरनात भी होता है कि इसलिए संभल करके चलना पड़ता और आजकल वर्सात का मौसम है थो बरसात में और खतरनात होता है यह देखो और यह देखो और यह बच्चे लोग यह कुछ नो कुछ गडबड करते रहे हैं बहुत ही पारिशान करते हैं और है करो इनका आ गिया है वैसे भी बच्चों का हमने उधर जंगल में भी बच्चे हमारे साथ में आये हैं तो हम जो है यह देखो करें करें दोस्तों लेकिन अगर टाइम से हो गए तो ठीक है अगर देर होगा तो हम तो अपना टिपॉला को जो है लोड़ जाएंगे टाइम से क्योंकि फिर हां और और इधर क्योंकि मौसम आजकल बारिश का है और रास्ते खराब है ठीक है और यह राफ्ता है इनक टूब तूब तूब कर देख्या नीचे है और यह दूगिने वाल हो रहा है और हम गाओं के तरव को जा रहे हैं किटन जा रहे हैं यह वह फोग लगए है, यह खोग लग लगया है, यह हमार गाल हो रहा है, जो आप अपर बड़त एल, और बजून को बहुत सुकून मिलना है। चिर्ली हो आपने अपने चत्ट्री बज़ी को अपने प्लेन में पार रहते हैं, उनको अपने गाओं आना चाहिए यह हसीन वादियों में आधा दोस्तों पहाड़ होते हैं और अपनी जो पहाड़ के एरंग है वो तो सभी को अच्छा लगता है प्यारी लगती है यह हमारे पार्खल फूर शूरत है यह हमारे जैखान है हमारे गाओं का नाम सेंदी है अबंढहे बाले या पर? आपका भीवाला मकान है? वह जैखान है और वैसे जो में गाओं है, वह सैंदी है तो हा नाम से है और आगे है हम वह और बढ़ रहे हैं आगे को अ कि वाजाहर कहुत पर बढ़ और अ हमारे गाओंं है सबसे पहले यह है इनका स्कूल है यहां प्राइमरी स्कूल है यहां और उसके वह आगे सल्टाना उगर है कुछ गाओं है कह रहे हैं यह बहुत ही खूबसूरत देखे और आगे से मैं आपको दिखाऊंगा अच्छा यह सामने जो यह मकान दिखाए रहे यह यह रामाधर है दोस्तों अब हम पहुंच गए है पूराने नौले पर इनके तो देखो पैरनी डालते हैं उदर पानी के यह देखो बच्चे लोग यहां देख रहे हैं और यह नौला तो टूट गया है उपर से पानी लेकिन इसमें है भी और यह नहीं तो इसमें पहले से ही अच्या तो पीने के लिए जो है यह नौला बना रखा है और इसमें तो दोस्तों पहले से इस तरह कि टैंक्या भी गाहों में बनाए जाती थी यह तो फैर बहुत का होगा क्योंकि हमारे गाउं में बहुत पुरानी गोल्ड डिग्गी हुआ करती थी डिग्गी कहा करते थे और यह भी अरफ दोस्तों डेखो ढोलकी बजने की जैसे उद्धार से आ रही है कि अब देखो क्या है और वैसे करते कि दस बजे से हैं भजनकीटन आनल दोस्तों पहाडों में मैं अक्सर आपको दिखाता हूँ कि जो पहाड के मकान हैं ऐसे बहुत से मकान जो है पहाडों में टूटे रहते हैं जिसको लोग छोड़ चाल करके रोजगार के तलाश में शहरों को निकल गए हैं और दोस्तों इस तरह से जो है यह काई लगे रहती है आप देख सकते हो कि तक खतरनाग है इसमें जो है फिसल में का भी रहता है यह यह अब सही आगे है रागता और यह देखो पहाड के मकान क्या हाल जो लोग छोड़ चाल के चले गए होंगे और एक टाइम पर कितनी रौनक यहां पर रहा करती होगी आज देखे क्या हालत हो गई है पहाड के कुछ मकानों की और यह और जिस आगन में लोग बाग बच्चे छोटे बच्चे खेला करते होंगे और बहुत सारे काम होए होंगे इस आगन में और आज इस आगन में आपको सबजी बोई हुई दिख रही है हाँ चलो हेटो तो दोस्तों धेरे धेरे लोग जुड़ते जा रहे हैं और हम जो है धोनी के पास पहुंच गए हैं धोनी में पहुंचने वाले हैं इसलिए देखते ये और एक मकान ये नीचे भी देखिए दोस्तों नीचे भी वैसा ही हाल है इधर और ये हम अच्या तो दोस्तों इधर हो रहे हैं भजन कीर तन चल रहे हैं ये हाई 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 क्या कह रहा है हम ये पहुंच गया हम धोनी में पहुंच गये हैं यहां के धोनी लेकिन थोड़ा अलब साइब के लग रही है प्रदोस्तों साब ने गाओं दिखाई दे रहा है दूगुणा गाओं आए तो दोस्तों अंदर चलतें हैं अंदर फोगेंगे प्रेट आए कि इंदे दे रहे हैं के बाजन कीड़तन शुरूर। वहां का देखते हैं।